गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम क्लास इलेवेंथ का जो है चैप्टर फोर्थ उसका सेकंड पार्ट करेंगे बेटा। इसका नाम है न्याय के आधारभूत तत्व या लक्षण। ठीक है? देखो बेटा, जैसे कि मैंने आपको न्याय के बारे में पहले ही बताया है कि न्याय बेसिकली होता क्या है। न्याय जो है ऐसी परिस्थितियों का नाम होता है जिसके अंदर प्रत्येक व्यक्ति को ये महसूस होता है कि उसके साथ किसी भी प्रकार का कोई पक्षपातपूर्ण व्यवहार नहीं किया जा रहा है। ठीक है? तो इस तरीके से देखो, वैसे तो क्या होता है कि न्याय का जो है स्थान के साथ, परिस्थितियों के साथ जो है उसका अर्थ, जो उसका स्वरूप है वो बदलता रहता है। ठीक है? कभी कभी जो है किसी एक स्थान पर जो है कोई कार्य न्याय हो सकता है तो वही जो है वही कार्य किसी अन्य स्थान पर अन्याय का रूप भी धारण कर सकता है। जैसे मान लीजिए एक व्यक्ति को पीटा जा रहा है, ठीक है, उसको बहुत ज्यादा जोर जोर से पीटा जा रहा है, तो दिखने में क्या लग सकता है ये आपको कि इस व्यक्ति के ऊपर अत्याचार अत्याचार किया जा रहा है, ठीक है। लेकिन एक्चुअल पोजीशन क्या होती है बेटा? एक्चुअल पोजीशन ये होती है कि वो एक जो है वो एक चोर होता है, वो कोई आतंकवादी होता है या कोई क्रिमिनल होता है जिसको इसलिए पीटा जा रहा है क्योंकि उसने कोई समाज के जो है खिलाफ इस तरीके का कोई सामाजिक जो संरचना हमारी है, जो सामाजिक जो हमारा तरीका है, व्यवस्था है, उसको तोड़ने की कोशिश की है, ठीक है, कुछ इस तरीके का काम किया है। तो दिखने में हमें एक समय के लिए ऐसा महसूस हो सकता है कि उसके साथ अन्यायपूर्ण व्यवहार हो रहा है, लेकिन वास्तव में उसके साथ कोई अन्याय नहीं हो रहा होता है, ठीक है। तो जो हमारा न्याय है वो समय के साथ, स्थान के साथ और परिस्थितियों के साथ जो है वो उनके अकॉर्डिंग चेंज होता रहता है, ठीक है। परंतु बेटा फिर भी हम ये मानते हैं कि कुछ ऐसे बेसिक जो है ऐसे करेक्टरिस्टिक्स होते हैं जिनको देख करके हम क्या कह सकते हैं कि जो न्याय के अंदर विद्यमान होने ही चाहिए, ठीक है। उन तत्वों को ही हम न्याय के आधारभूत तत्व कहते हैं। अगर जो है हम जो अभी वन बाय वन ये मैं आपको बताऊँगी कि कौन कौन से ऐसे जो हैं बेसिकली हमारे पास जो है न्याय के आधारभूत तत्व हैं, लक्षण हैं, जिनके बाद हमें ये महसूस हो सकता है कि हाँ ये न्याय है, ठीक है। देखो पहली बात तो आप ये समझ लीजिए कि ये क्वेश्चन जो है दिखने में आपको बेशक हल्का लग सकता है, आसान लग सकता है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये लास्ट टू लास्ट ईयर जो है न्याय के आधारभूत तत्व या लक्षण जो है ये सिक्स मार्क्स में आया हुआ है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो इसलिए जो है आप इसको ढंग से समझ करके और अच्छे से अपनी बुक से याद करेंगे with the help of notes. Okay, now we will start. First देखिए बेटा, कानून के समक्ष समानता, इक्वालिटी बिफोर लॉ। ये जो है कई कई बार इस टॉपिक को डिस्कस कर चुके हैं हम कि इक्वालिटी बिफोर लॉ का क्या मतलब है कि कानून की दृष्टि में जो है चाहे कोई व्यक्ति अमीर है गरीब है, सबके साथ समान व्यवहार होना चाहिए। किसी के साथ भी जो है किसी भी प्रकार का कोई जो है असमानता पूर्वक या पक्षपातपूर्ण व्यवहार नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है। जाति, धर्म, वंश, लिंग किसी भी आधार पर जो है भेदभाव के बिना सभी को कानून का समान संरक्षण मिलना चाहिए। इसका बेसिक पॉइंट का जस्ट ये है। ठीक है, इसके बाद एक डेफिनेशन लगाई है हमने यहाँ पर सी के एलन की, कि जहाँ पक्षपात द्वार से अंदर आया, ठीक है, न्याय खिड़की से बाहर गया। इस डेफिनेशन को आप जो है आसानी से समझ सकते हैं कि अगर मान लीजिए कहीं पर भी ऐसा हो रहा है कि पक्षपात, यानी कि ये डिस्क्रिमिनेशन किसी तरीके का जो है इनइक्वालिटी किसी भी प्रकार का जो है इम्पार्शियलिटी अगर कुछ ऐसा होता है तो ऐसी स्थिति में अगर जो वो द्वार से आता है तो न्याय खिड़की से बाहर चला जाता है। कि ऐसी सिचुएशन जहाँ पर पक्षपात अगर आ गया है, किसी भी सिचुएशन में अगर जो है पक्षपातपूर्ण व्यवहार किया जा रहा है तो इसका मतलब ऑटोमेटिकली क्या है कि वहाँ पर न्याय की बात नहीं है, वहाँ पर न्याय जो है वो स्किप हो चुका है, न्याय वहाँ से गायब हो चुका है। ठीक है? उसके बाद देखो सेकंड पॉइंट जो है दैट इज़ वेरी इजी इसका नाम क्या है? सत्य। सत्य यानी कि ट्रुथ न्यायालयों में सत्य निकालने का प्रयत्न किया जाता है। न्यायालय जो होते हैं, वहाँ पर तो बेटे देखो, जैसे ट्रुथ और जस्टिस जो होता है, ये दोनों जो है बिल्कुल डीपली जो है एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ठीक है? और इस डीपली जुड़े हुए हैं, इसके बाद क्या होता है कि अगर हम सही तरीके से देखें तो बेटा हमें पता है कि जो हमारा जस्टिस होता है वो ट्रुथ पर ही बेस्ड होता है। ठीक है? अगर कोई ऐसी जो है सिचुएशन कोई ऐसा जो है तथ्य जहाँ पर जो है ट्रुथ नहीं है तो ऑटोमेटिकली वहाँ पर जस्टिस नहीं होगा। आप इस बात को समझ करके चलिए कि अगर ट्रुथ नहीं है, सत्य नहीं है तो इसका मतलब वहाँ पर न्याय भी नहीं हो सकता है। जैसे आपने देखा होगा टीवी वगैरह में कोर्ट के अंदर दिखाते हैं कि किस तरीके से जो है सबको जो है गीता के ऊपर शपथ रख के जो है वो दिलाई जाती है, शपथ दिलाई जाती है गीता के ऊपर हाथ रख के कि जो भी मैं बोलूँगा, सत्य बोलूँगा, सत्य के अतिरिक्त कुछ नहीं बोलूँगा। तो वो किस लिए होता है? ताकि जो है उसके जो भी व्यक्ति वहाँ पर अपना बयान देने आया है, जो भी बताने आया है, वो सच्चाई को ही बयान करे, सच्चाई को ही बताए, सच्चाई के विरुद्ध आचरण न करे। ठीक है? इसलिए ताकि जो है सत्य सर्वोपरि रहे और सत्य के आधार पर ही जो है, जो न्यायाधीश होते हैं, सत्य के आधार पर ही फैसला करते हैं। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि सत्य के आचरण पर बल दिया जाता है और सत्य के विरुद्ध आचरण को ही क्या कहा जाता है? असत्य कहा जाता है। ओके? इसके बाद जो है, आपने देखा भी होगा कि जैसे जो कोर्ट वगैरह होती है, उसके अंदर मुकदमा जब चल रहा होता है तो वकील लोग जो है पूरी कोशिश करते हैं कि वो किसी भी तरीके से जो है सच को सामने लेकर के आए। ठीक है? उसके बाद थर्ड पॉइंट क्या है बेटा हमारा? निष्पक्षता। निष्पक्षता जैसे मैंने बताया आपको इम्पार्शियलिटी इम्पार्शियलिटी का मतलब क्या होता है? देखो, निष्पक्षता जो है न्याय के लिए एक महत्वपूर्ण विशेषज्ञता है। यानी कि अगर निष्पक्षता, जैसे मैंने फ़र्स्ट पॉइंट में आपको बताया कि अगर पक्षपात आ जाता है, ठीक है? यानी कि अगर निष्पक्षता नहीं है तो इसका मतलब क्या है कि वहाँ पर न्याय भी नहीं है। ठीक सॉरी, अगर निष्पक्षता नहीं है तो वहाँ पर न्याय भी नहीं है, ठीक है? इसी तरीके से अगर मान लीजिए क्या होता है कि जैसे कोई भी व्यक्ति है, ठीक है, व्यक्ति है, दूसरा व्यक्ति है तो व्यक्ति व्यक्ति में क्या होना चाहिए? किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। किसी भी व्यक्ति के साथ जो है किसी भी आधार पर, ठीक है, चाहे जाति है, धर्म है, लिंग, वंश, किसी भी आधार पर कोई भी भेदभाव नहीं होना चाहिए। और इन आधारों पर भेदभाव करना ही क्या है, अन्याय माना जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से बेटे सभी व्यक्ति कानून के सामने क्या होते हैं, समान होते हैं और इसे न्याय का महत्वपूर्ण अंग माना जाता है। तो अगर मान लीजिए कोई भी व्यक्ति जो है इम्पार्शियलिटी का शिकार होता है तो इसका मतलब उसके साथ बेचारे के साथ क्या हुआ है, अन्याय हुआ है, ठीक है। उसके बाद फोर्थ पॉइंट देखो, फोर्थ पॉइंट है स्वतंत्रता, यानी कि लिबर्टी। किस किस चीज की लिबर्टी के ऊपर बात की है कि भाषण की स्वतंत्रता होनी चाहिए, यानी कि स्पीच की, रिलीजियस एजुकेशन का, उसको फैमिली का, सब चीजों का लिबर्टी जो है उसको होनी चाहिए, ठीक है। और ये सारी लिबर्टीज उसको होनी चाहिए। इसके लिए जो है हमारे संविधान के अंदर देखो स्पेशली फंडामेंटल राइट्स की भी बात की गई है, स्वतंत्रता को मेंटेन करने के लिए, इन सारे चीजों को, इन सभी प्रकार के न्याय को प्रदान करने के लिए, ठीक है। लेकिन खास बात क्या कहा गया है बेटा, खास बात ये कही गई है कि किसी भी प्रकार की ये जो स्वतंत्रताएँ हैं इनमें ये ध्यान रखना जरूरी है कि ये सब काम किसमें होने चाहिए, जनहित में ही होने चाहिए। अगर इन सब का प्रयोग करके जनता का अहित हो रहा है या कुछ ऐसा किया जा रहा है जो जनता के लिए उचित नहीं है, तो वो जो है वो न्याय पूर्ण नहीं हो सकता है, वो न्याय का स्वरूप नहीं हो सकता है, वो न्याय का लक्षण वहाँ पर खत्म हो जाएगा, वो अगर वो अगर ऐसा कुछ होता है तो, ठीक है। तो यहाँ पर कैसी स्वतंत्रता की बात की गई है जिससे कि न्याय प्राप्त हो, ऐसी स्वतंत्रता की बात की गई है बेटा जिस पर उचित प्रतिबंध लगाए गए हों, ठीक है। <clears throat> जो हमने स्वतंत्रता का चैप्टर पढ़ा था उसमें मैंने आपको अच्छे से बताया था कि स्वतंत्रता जो है नकारात्मक और सकारात्मक दो स्वरूप होते हैं। तो जो सकारात्मक स्वरूप वाले हैं वो इस बात को मानते हैं कि उचित प्रतिबंधों का नाम ही स्वतंत्रता है, ठीक है। तो अगर उचित प्रतिबंध लगाए गए हैं तो ऐसे में ही क्या हो सकता है, समान न्याय की प्राप्ति हो सकती है। उसके बाद देखो फिफ्थ पॉइंट है मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति। मूलभूत आवश्यकताएँ क्या होती हैं, जैसे कई कई बार डिस्कस हो चुका है कि सभी व्यक्तियों को जो है कम से कम अपना जो है बेसिक नीड्स उनकी पूरी होनी चाहिए, स्वतंत्रता पूर्वक जो है वो अपना सभी प्रकार की आवश्यकताओं, भोजन, वस्त्र, आवास, ये सब चीजें की आवश्यकताओं की वो आसानी से पूरी कर सके, ये ऐसा माहौल समाज के अंदर होना चाहिए। अगर ऐसा है तो वही न्यायपूर्ण जो है सोसाइटी है, वही वहाँ पर अगर इस तरीके का सोसाइटी के अंदर कल्चर है कि सभी को कि मूलभूत आवश्यकताएँ पूरी हो पा रही हैं तो इसका मतलब वो स्ट्रक्चर, वो कल्चर, वो सोसाइटी सही है, ठीक है।
सिक्स पॉइंट देखो बेटा, प्रकृति की अनिवार्यता के प्रति आदर, के respect for necessities of nature के प्रकृति की अनिवार्यता के प्रति आदर का क्या मतलब है कि देखो, प्रकृति ने जो है सभी को बनाया है, किसी को जो है प्रकृति ने कमज़ोर बनाया है, किसी को पावरफुल बनाया है, इस तरीके से। इसमें पॉइंट में यहाँ पर क्या कहा गया है कि प्रकृति ने चाहे किसी को कैसा भी बनाया है, चाहे वो कमज़ोर है, जो है वो पावरफुल है, लेकिन सोसाइटी के अंदर एटलीस्ट उसके साथ ऐसा बिहेवियर नहीं होना चाहिए, समाज के अंदर उसके साथ ऐसा बिहेवियर नहीं होना चाहिए जिससे कि उसे ये महसूस हो कि उसके साथ क्या क्या हो रहा है, अन्याय हो रहा है। ठीक है? तो जैसे कोई बच्चे हैं, बूढ़े हैं, गरीब हैं, ठीक है, ऐसे स्त्रियाँ हैं, इस तरीके से जो है प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं, इस तरीके से जो महिलाएँ हैं, या फिर इस तरीके का जो जो सोसाइटी का जो इस तरीके का जो है आ, समाज के अंदर जो इस तरीके के लोग हैं, उन सबका क्या किया जाना चाहिए, उनके विशेष रूप से उनका आदर किया जाना चाहिए। ठीक है, मूल्यों के आधारभूत क्रम की सामान्यता, इसका मीनिंग क्या होता है? मूल्यों के आधारभूत क्रम की सामान्यता। देखो इसका मीनिंग ये होता है बेटे, जैसे क्या होता है यहाँ पर मूल्यों से, यहाँ पर कैसा मूल्य है, यहाँ पर जो है, यहाँ पर मूल्य जो है आपके प्राइस वाला मूल्य नहीं है, एक तो आप ये समझिए। यहाँ पर मूल्य कौन सा है, यहाँ हमारा सिस्टम ऑफ़ वैल्यूज के बारे में बात कर रहे हैं कि जो जर्नल सिस्टम ऑफ़ वैल्यूज है हमारा, वो कैसा होना चाहिए, वो सबके लिए समान होना चाहिए। ठीक है, न्याय करते समय न्याय की एक ही धारणा का प्रयोग किया जाना चाहिए। ये नहीं है कि भाई जो है किसी के साथ किसी प्रकार का न्याय, किसी के साथ किसी प्रकार का न्याय। अगर समान अपराध किया है तो सबके साथ समान व्यवहार करते हुए जो है उनको समान ही जो है उनको दंड मिलना चाहिए या समान व्यवहार उनके साथ किया जाना चाहिए। यहाँ पर ये कहने का मतलब है कि आधारभूत क्रम की समानता का मतलब ये है कि सबके साथ एक ही धारणा जो है प्रयोग में आनी चाहिए। लोगों के लिए, अलग अलग लोगों के लिए न्याय की अलग अलग धारणा का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। अगर ऐसा किया जाता है तो वो अनुचित है, वो करेक्ट, वो इनकरेक्ट है और वो बिल्कुल जो है उसका विरोध जो है किया जाएगा और वो न्याय का आधारभूत लक्षण नहीं बन पाएगा। ठीक है, तो सभी के साथ समान न्याय की धारणा का प्रयोग करते हुए जो है न्याय को दिया जाना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट देखो बेटा, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा बहुपक्षीय अवधारणा। बहुपक्षीय अवधारणा का मतलब क्या है कि न्याय जो है किसी एक विशेष फ़ील्ड की बात नहीं कर रहे हैं हम न्याय के लिए। न्याय के लिए जो है हम सारे ही फील्ड्स की बात करेंगे, चाहे इसमें Social Justice की बात हो, चाहे इसमें पॉलिटिकल जस्टिस की, रिलीजियस जस्टिस की, लीगल की और इकोनॉमिक की, किसी भी प्रकार का जो है हर एक जो है इसके अंदर हर कॉन्सेप्ट को जो है इसके अंदर शामिल किया जाता है। हर फ़ील्ड के अंदर जो है न्याय मिलेगा तभी हम ये मानेंगे कि मानव जीवन जो है वो सही तरीके से विकसित हो पाएगा। अगर उसके विभिन्न पक्षों के आधार पर उसको न्याय के विभिन्न पक्ष हैं जैसे तो उसको विभिन्न पक्षों में न्याय उससे तभी माना जाएगा जब उसको सभी स्थानों पर उसके साथ समान व्यवहार किया जाए। ठीक है? देखो, वास्तव में न्याय का सिद्धांत क्या होता है? वास्तव में न्याय का सिद्धांत तो एक ही है, फिर भी उसके इतने सारे हमने पक्ष बताए हैं और इसी तरीके से हम इसके विभिन्न पक्षों के हम बारे में हम जो है बात भी करते हैं और इसके बारे में इसीलिए हम इसको क्या मानते हैं कि ये न्याय कैसा होता है, न्याय का क्या लक्षण होता है कि न्याय जो है हमारा इसकी बहुपक्षीय अवधारणा होती है। ठीक है, इसके बाद देखो बेटा नेक्स्ट क्या पॉइंट है हमारा, नेक्स्ट जो पॉइंट है हमारा संरक्षित भेदभाव। संरक्षित भेदभाव तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, जो संरक्षित भेदभाव है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अंदर क्या बताया गया है बेटा, ये इंडिविजुअली भी आ जाता है आपको दो नंबर में, चार नंबर में कि संरक्षित भेदभाव से आप क्या समझते हैं। देखो समाज के अंदर जो है सभी प्रकार के लोग रहते हैं, ठीक है, जो आर्थिक और सामाजिक रूप से जो पिछड़ा हुआ वर्ग है, हम स्पेशली उसकी बात करेंगे संरक्षित भेदभाव के अंतर्गत कि समाज का ऐसा जो आर्थिक और सामाजिक रूप से पिछड़ा हुआ वर्ग है तो उस वर्ग के साथ जो है न्यायपूर्ण स्थिति उनके लिए पैदा करना, यानी कि उनको भी समान अवसर प्रदान करना जिससे कि वो अपना अधिकतम विकास कर सके। अगर ऐसा कर पा रहे हैं, ठीक है, अगर सोसाइटी के अंदर, समाज के अंदर ऐसा पॉसिबल हो पा रहा है कि सभी, चाहे वो किसी भी आर्थिक और सामाजिक परिवेश से संबंध रखते हों, लेकिन अगर उनके साथ न्यायपूर्ण व्यवहार हो रहा है, सब अपना विकास कर पा रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है कि वहां पर न्याय की स्थापना की गई है। ठीक है, इसके लिए स्पेशली क्या किया गया है, देखो बेटा इंडिया के अंदर तो जो है, जो हम ये सिस्टम देखते हैं रिजर्वेशन का, ये इसी का एक पार्ट है। रिजर्वेशन देने का उद्देश्य ही ये है कि जो इस प्रकार की जो हमारा जो ऐसा समाज था जो आर्थिक या सामाजिक रूप से पिछड़ा हुआ था, जिसमें जो है हम स्पेशली एससी और एसटी की बात करते हैं, तो उनको जो है आरक्षण दिया गया है। इसके अलावा ओबीसी, कई तरीके के आरक्षण दिए गए हैं बेटा। यहाँ पर जो है, यहाँ पर बेसिकली इस आरक्षण को देने के पीछे यही उद्देश्य है केवल और केवल कि ऐसा जो है इस तरीके का जो संरक्षित भेदभाव होता है वो न्याय की भावना के अनुकूल है और इसके द्वारा जो है सामाजिक न्याय की स्थापना जो है सबसे अच्छे तरीके से की जा सकती है। ठीक है, तो इस तरीके से आज जो है मैंने आपको ये सारे इसके टोटल ओवरऑल सारे के सारे पॉइंट बता दिए हैं। All points are important, all, ठीक है, सभी आपको याद करने हैं। उसके बाद देखो ये जो लास्ट में कंक्लूजन आप जरूर लिखेंगे हमेशा, चाहे आपके पास टाइम कम है चाहे ज्यादा है, आप क्वेश्चन की स्पीड अपनी ऐसी बना करके रखें कि आपको जो है कंक्लूजन लिखने के लिए जरूर टाइम मिल जाए। तो हम इसमें ये लिखेंगे कि सामाजिक हितों की के कारण क्या होता है कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता पर अंकुश लग जाता है, परंतु यदि समाज के अंदर इस तरीके से न्याय का संबंध जो है व्यक्ति के केवल अधिकारों से नहीं है, बल्कि सामाजिक व्यवस्था के संरक्षण से भी है, ठीक है? तो सामाजिक व्यवस्था के संरक्षण को ध्यान में रखते हुए न्याय की स्थापना करना ही जो है राज्य का परम धर्म है, राज्य का परम कर्तव्य है। तो इस प्रकार से उपरोक्त सभी जो है अगर राज्य के अंदर पाए जाते हैं तो इसका मतलब वहाँ पर न्याय की स्थापना है, ठीक है? मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है? और आप बहुत अच्छे से देखिए, सुनिए इसको, वीडियो को सुनिए, लेसन को रीड कीजिए, याद कीजिए, ठीक है? Okay, have a nice time. अपने याद करो, पढ़ाई करो, खुश रहो। शाबाश बच्चों।